Hi everyone, I am Atul Raj और मैं प्रेजेंट हूँ अपनी video channel paper hacker channel के साथ में। तो आज का जो वीडियो है Bsc पार्ट वन वालों के लिए इनऑर्गेनिक chemistry का है। मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है आपका आयनन विभव, आयनन पोटेंशियल के ऊपर दिया हुआ है, या इसको आयनन एनर्जी के नाम से भी जाना जाता है। तो देखते हैं जो आज का जो वीडियो है हमारा वो है आयनन विभव क्या है, ठीक है, या आयनन की जो ऊर्जा है। देखते हैं। देखिए जो आज का जो हमारा क्वेश्चन है आयनन विभव या आयनन ऊर्जा, ठीक है, यानी देखते हैं जब किसी तत्व में से गैसीय परमाणु के बाह्य कोशों में से इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए जितनी एनर्जी की आवश्यकता पड़ती है तत्व का आयनन विभव कहलाता है, ठीक है। फिर से डेफिनेशन देख लीजिए कि जब किसी तत्व में से गैसीय परमाणुओं के बाहर बाह्य कोश से इलेक्ट्रॉन बाहर निकलने के लिए, यानी बाह्य कोश होगा जो उससे बाहर इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए जितनी एनर्जी की आवश्यकता होती है वह तत्व का आयनन विभव कहलाता है। इसे किलो जूल यानी के जूल पर मोल से डिनोट किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पे हीलियम दिया हुआ है एच ई, ठीक है। अब ये इसके बाह्य कोश में से कोई इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेगा, मान लीजिए ये हीलियम दिया है, यहाँ पे प्लस प्लस टू चार्जेस इस पे दिया और इससे कोई एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, तो इसको जो बाहर इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो आपको forty four point, forty four point four electron volt होनी चाहिए, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे जो हीलियम की जो, हीलियम का जो एक आपका ऊपर पॉजिटिव चार्जेस है, इसको एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी की आवश्यकता होगी। लेकिन जो हीलियम में देखिए, हीलियम में से एक इलेक्ट्रॉन निकलने के लिए 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की ऊर्जा हो, आवश्यकता होती है। यह हीलियम का आयनन विभव कहलाएगा, ठीक है। जो 44.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो इस हीलियम इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए आयनन विभव जो हुआ उसका क्या कहेंगे उसको 44.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो और जो हीलियम से पहला इलेक्ट्रॉन जो निकला था इसको निकलने के लिए 24.6 यानी जो दूसरा इलेक्ट्रॉन, सॉरी यहाँ पे दूसरा होना चाहिए, जो दूसरा इलेक्ट्रॉन था forty, 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की जिसको आवश्यकता पड़ेगी, यह इसका आयनन विभव कहलाएगा, ठीक है। तो जितना इलेक्ट्रॉन किसी भी तत्व में से जब कोई इलेक्ट्रॉन गैसीय परमाणु में से कोई इलेक्ट्रॉन बाह्य कोश से जब बाहर निकलता है तो उस बाहर निकलने के लिए जितनी ऊर्जा से ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है वो उसका आयनन विभव या आयनन ऊर्जा कहलाता है, ठीक है। तो जैसे helium plus plus two positive electrons दिए हुए हैं, इन दोनों को बाहर निकलने के लिए 44.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की आवश्यकता पड़ेगी, तो 44.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होगा वो इसका आयनन विभव होगा।
दूसरा होगा एच ई, देखिए यहाँ पे वन इलेक्ट्रॉन वन चार्जेस है पॉजिटिव, तो इसमें से जो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे बाह्य कोश से तो उसको एनर्जी की आवश्यकता पड़ेगी 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो होगा इसका दूसरा आयनन विभव कहलाएगा। ठीक है, अब जो होता है देखिए एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद जो चार्जेस बनता है, एक इलेक्ट्रॉन निकलने के बाद बने धनायन में प्रभावी नाभिकीय आवेश अधिक होता है, जिससे यह नाभिक की ओर आकर्षित रहता है और तृतीय आयनन विभव का मान द्वितीय आयनन विभव के मान से सदैव अधिक होता है। यानी जो प्रथम आयनन विभव का मान होगा वो द्वितीय मायन द्वितीय आयनन विभव के मान से कैसा होगा, ज़्यादा होगा। तो पहले वाले का कितना था, 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट था, और दूसरा वाला जो था वो कितना था, 24.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो पहला आयनन विभव दूसरे आयनन विभव की तुलना में अधिक रहता है। ऑलवेज ये कंडीशन इस पर फॉलो होती है। ठीक है, तो ये ज़रूरी है। अब देखिए इसके जो आयनन विभव को प्रभावित करने वाले कारक हैं, यानी factors affecting in the ionization potential, आयनन विभव को प्रभावित करने वाले कारक। देखिए आयनन विभव को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, ठीक है, देखिए factors affecting the ionization potential, यानी आयन विभव को प्रभावित करने वाले कारक। नंबर एक होता है कक्षकों का, जो इसमें ऑर्बिटल्स होते हैं उनका पूर्ण रूप से या अर्ध रूप से भरे होना, यानी अर्धभरित या पूर्ण भरित जो कक्षक होते हैं उनका भरा होना। ऐसे परमाणु जिनमें अपनी क्षमता से इलेक्ट्रॉन की संख्या आधी या पूर्ण भरे हों तो वे अधिक स्टेबल होते हैं। यानी वे कैसे होंगे, जो अर्ध भरे हों, जो पूर्ण भरे हों, तो वे यानी जो ऑर्बिटल्स पूरी तरह से इलेक्ट्रॉन से फिल होगा तो उसकी स्टेबिलिटी तो ऑटोमेटिक ज़्यादा ही होगी। दूसरा नंबर होता है एटॉमिक रेडियस, यानी परमाणविक त्रिज्या। उनकी परमाणविक त्रिज्या में क्या फ़र्क पड़ता है, देखिए परमाणु त्रिज्या बदलने पर आयनन विभव कम हो जाता है। जब परमाणु त्रिज्या बदलेगी तो आयनन विभव जो होगा, इलेक्ट्रॉन जो, जो आयन, Ionization potential होगा वो कम होता जाएगा और नए कक्षक बन, बनने से परमाणुवीय त्रिज्या बढ़ जाती है, नाभिक तथा इलेक्ट्रॉन में आकर्षण कम हो जाता है। ये इसका अपना डिमेरिट्स, इसकी एक प्रोबेबिलिटी होती है।
उसके बाद में जो नाभिकीय आवेश होता है, न्यूक्लियस चार्जेस होता है, इसमें देखिए क्या परिवर्तन आता है। देखिए जो नाभिकीय चार्जेस, नाभिकीय आवेश जो होता है वो आवर्त में बाएँ से दाएँ चलने पर आयनन विभव बढ़ जाता है। यानी किसी भी आवर्त में हम क्या करेंगे, बाएँ से जब दाएँ की तरफ चलेंगे तो नाभिकीय आवेश यानी आयनन विभव जो होगा वो बढ़ जाएगा और नाभिक पर आवेश तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या भी बढ़ जाती है। यानी न्यूक्लियस पर जो चार्जेस होगा वो भी बढ़ जाएगा और इलेक्ट्रॉन की क्वांटिटी भी, काउंटिंग भी बढ़ जाएगी। इसके बाद में एस पी इलेक्ट्रॉन निकलने का प्रभाव, यानी एस और पी इलेक्ट्रॉन निकलने का क्या इफेक्ट पड़ता है। देखिए जो एन के मान के लिए बाह्य कोश का, बाह्य कोश इलेक्ट्रॉन द्वारा बने आवेश मेघ की भेदन सीमा जो होती है उस क्रम को हम निम्न प्रकार से समझ सकते हैं, एस पी डी और एफ। इसका मतलब जो है सबसे ज़्यादा है आपका जो आवेश होगा, मेघ भेदन की जो क्षमता होगी, इलेक्ट्रॉन आवेश होगा, वो सबसे ज़्यादा किस पे होगा, बाहर वाले, यानी सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन किस पे होंगे, एफ और एफ ऑर्बिटल में सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो इस जो, जो इसका इलेक्ट्रॉन बाह्य कोश का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो एन का मान, एन के मान के लिए एफ कोश का जो आवेश होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। इस प्रकार से जो आज की हमारी वीडियो थी, इम्पोर्टेंट वीडियो थी ये आपकी, इसी तरह से हम आप लोगों के लिए न्यू न्यू सीरीज़ वीडियोज लाकर लेकर आते रहते हैं Bsc पार्ट फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड वालों के लिए। तो लगातार हमारे इस चैनल के साथ बने रहिए। तब तक हम फिर प्रेजेंट होते हैं किसी नई वीडियो के साथ में।